नमस्कार दोस्तों, आप सभी का lawsikho के दैनिक समाचार विश्लेषण में। चलिए आज के आर्टिकल्स देखते हैं। आज का जो हमारा पहला आर्टिकल है, ये हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा 14 अगस्त को पार्टीशन रिमेम्बरेंस डे के रूप में मनाया जाएगा, उसके बारे में है कि 1947 का जो पार्टीशन था उससे हम क्या शिक्षा ले सकते हैं और हाल ही में जो घोषणा की गई है इसका क्या सिग्निफिकेंस है, उस बारे में भी हम चर्चा करेंगे। उसके बाद में आज का जो हमारा दूसरा आर्टिकल है ये बात करता है नॉलेज को एक्सेस करने की, राइट टू एजुकेशन की, ये सरकार की क्या जवाबदेही है नॉलेज और एजुकेशन से रिलेटेड। और उसी के साथ ही साथ यहाँ पर कॉपीराइट का भी प्रश्न आता है कि कॉपीराइट का वॉयलेशन भी नहीं होना चाहिए। तो हमेशा इन दोनों के बीच में एक डिबेट रहा है कि यहाँ पर लोगों को नॉलेज भी मिलना चाहिए, उन तक शिक्षा की पहुँच भी रहनी चाहिए, लेकिन दूसरी ओर वही कॉपीराइट का इशू भी हमेशा बना ही रहता है। तो इसी डिबेट पर ये एक आर्टिकल है आज का, तो हम इस पर चर्चा करेंगे। तो चलिए मैं आगे बढ़ूं उससे पहले मैं अपना परिचय करवाना चाहूँगा। मैं Khushwant Pawar, आप चाहे तो मुझसे ट्विटर और LinkedIn पर जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी जानकारी मिल जाएंगी। तो आज का एमसीक्यू देखते हुए यह है कि COP26 ये निम्न में से किस सिटी में, किस शहर में होने वाली है नवंबर 2021 में। आपका ऑप्शन ए है ग्लासगो, ऑप्शन बी है मेलबर्न, ऑप्शन सी है सिडनी या ऑप्शन डी ऑकलैंड। जो भी आपका उत्तर हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अब आते हैं हमारे वर्णनात्मक प्रश्न की ओर। वह यह है कि 1947 से हम क्या, 1947 में जो हमारा भारत का विभाजन हुआ था, भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ था, उससे हम क्या शिक्षा ले सकते हैं, तो इस पर आपको एक विस्तृत चर्चा, चर्चा करनी है। आते हैं हमारे पहले आर्टिकल की ओर। तो हाल ही में प्रधानमंत्री के द्वारा अगस्त 14 को पार्टीशन हॉरर हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे के रूप में मन-, बनाए जाने की घोषणा हुई है। विभाजन, अ, स्मृति दिवस के रूप में इसे बनाने की घोषणा हुई है। तो इसके पीछे क्या बैकग्राउंड है इस डिक्लेरेशन का, दो पहलू है। यहाँ पर दो पहलुओं के बारे में बात करी है। सबसे पहला कि इसका इंटेंशन क्या है। इसका पहले इंटेंशन एक, अ, ये अनुमानित किया जा सकता है कि यहाँ पर ह्यूमन ट्रेजिडी, इस तरह, इस तरीके की ह्यूमन ट्रेजिडी, इस तरीके की भयावह की स्थिति, अ, जो मनुष्य जाति है इनमें ना हो फ्यूचर में, भविष्य में भी, तो इसको याद रखते हुए ये दिवस मनाया जाने का कदम उठाया गया होगा। उसके अलावा दूसरी बात ये भी कही गई है कि ऐसा भी हो सकता है to cast India Pakistan hostility in stone. मतलब यहाँ पर इन, अ, इंडिया पाकिस्तान की अगर हम जब भी बात करते हैं तो यहाँ पे हमेशा से दोनों ही देशों में गर्मा गर्मी रहती है, संबंध इतने अच्छे नहीं है, ये किसी से छुपा नहीं है। तो पाकिस्तान का जो इंडिपेंडेंस डे रहता है, स्वतंत्रता दिवस रहता है, ये अगस्त 14 के दिन रहता है। तो इसी दिवस को हाल ही में ये भी माना जा रहा है इस तरीके से कि यहाँ पर पाकिस्तान को कहीं ना कहीं नेगेटिव वे में, नकारात्मक रूप में प्रस्तुत करने के लिए इस 14 तारीख को ये दिवस के रूप में चुना गया है। उसके बाद में यहाँ पर अगर हम बात करें रिमेम्बरेंस कैन बी प्रिक्लूड, तो दूसरा पहलू जो है, अगला और पहलू देखें तो इसमें भी दो चीज़ें सामने आती है। सबसे पहले to healing from a tragedy and to foster a determination among people to never allow tragedy to repeat. तो यहाँ पर हम किस तरीके से इस त्रासदी से बाहर आए और किस तरीके से हमने हमारी आइडेंटिटी बनाई, उन लोगों ने किस तरीके से संघर्ष करा जो कि पार्टीशन विभाजन से प्रभावित हुए थे, उस बारे में एक लेसन देने की बात भी यहाँ पर होती है कि ये एक मैसेज जाए हमारे समाज में, हमारे देश में, हमारे विश्व में। उसी के साथ में ऐसी गतिविधि आगे चल के ना हो इसलिए भी। उसके अलावा एक राजनीतिक दृष्टि से अगर हम इसे देखें तो ऐसा भी बताया जा रहा है कि जैसे यूपी के इलेक्शंस आगे आने वाले हैं तो उसको देखते हुए ये एक राजनीतिक कदम भी हो सकता है। जो पार्टीशन, जो विभाजन के टाइम के घाव है उन्हें फिर से खुरदने की कोशिश की जा रही है और ख़ासकर ये संबंध जो है ये हिंदू मुस्लिम सेंटिमेंट्स को यहाँ पर बढ़ावा देने के लिए जो हिंदू मुस्लिम्स एक सेंटिमेंट हमारे देख, देश में देखने को मिलते हैं उसको कहीं ना कहीं भड़काने के लिए ये कदम उठाया गया है। तो ये एक दो चीज़ें बड़ी बड़ी सामने आती है। तो अगर भारत की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतालीस, नाइनटीन फोर्टी सेवन की कम्युनल वायलेंस जो पार्टीशन हमारा हुआ था उसके बाद में कई वायलेंस हुई है, खासकर हिंदू मुस्लिम को ही लेकर। जबलपुर का उन्नीस सौ इकसठ का मामला हो या अहमदाबाद का उन्नीस सौ उनसत्तर का, जमशेदपुर में उन्नीस सौ उनासी का मामला है और मुरादाबाद में उन्नीस सौ अस्सी, भिवंडी उन्नीस सौ चौरासी रथ यात्रा की किलिंग भी अभी हम भूले नहीं है, नाइनटीन एटी नाइन की है, भागलपुर में नाइनटीन एटी फोर में ऐसा इंसिडेंट हो चुका है। बाबरी मस्जिद डिमोलिशन का 92-93 का केस है, बॉम्बे में ये वायलेंस हमें 93 में देखने को मिलती है और गुजरात में गोधरा में दो हज़ार दो में ऐसी हमें घटनाएं देखने को मिली है। अब बात ये आती है कि इसका आगे वे फॉरवर्ड क्या है। सबसे पहले हमें ये समझने की ज़रूरत है कि भारत एक ऐसी भूमि है जहाँ पर बहुत अलग-अलग संस्कृति है, भाषाएं है, धर्म है और यहाँ पर इतनी सिटीज़ है। तो इन्हें देखते हुए बहुत ज़रूरी है कि नाइनटीन फोर्टी सेवन में जो हमने देखा, उन्नीस सौ सैंतालीस का जो हमने विभाजन देखा, तो यहाँ पर सबसे बड़ा उदाहरण ये है कि जब एक्सक्लूजन जो है वो कल्चर ऑफ इंक्लूजन के आगे चले जाता है, जब बहिष्कृतिकरण जो है ये समावेशी नीति के आगे चले जाता है, तो हमें इस तरीके की स्थिति देखने को मिलती है। तो इस आर्टिकल में यही एक मोटी-मोटी बात की गई है कि किससे, किस तरीके से ये दिवस, ये जो घोषणा है, इसके अलग-अलग पहलू हो सकते हैं। अगर हम ब्रिटिशर्स की बात करें तो ब्रिटिशर्स जब सोलह सौ में आए उसके बाद में नाइनटीन फोर्टी सेवन में बताया जाता है कि ब्रिटिशर्स जो है इन्होंने विभाजन की बात करी, लेकिन वास्तविकता में अगर हम देखें तो वो खुद नहीं चाहते थे कि भारत का विभाजन हो, लेकिन अंत में जो हो चुका है, भारत का विभाजन हो चुका है। अब भारतीय उपमहाद्वीप जो है तीन देशों में बटा हुआ है, भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश। तो आगे आने वाले समय में कम से कम हम एज अ पड़ोसी, हम एक दूसरे के पड़ोसी कितने अच्छा एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं, ये आगे आने वाले समय में देखने वाली बात रहेंगी। भा-, साथ ही साथ भारत पाकिस्तान के क्या रिलेशन होते हैं, हाल ही में अफगानिस्तान में जो हुआ है उसको देखते हुए भी ये भी अपने आप में एक चर्चा का विषय रहेगा। तो चलिए अगली, अ, जो हमारा आर्टिकल है ये बात करता है कॉपीराइट प्रोटेक्शन की एजुकेशन में। तो अगर हम देखें तो आर्टिकल इक्कीस ए को देखें तो यहाँ पर राइट टू एजुकेशन, शिक्षा के अधिकारों को मौलिक अधिकार बनाया गया है। लेकिन वही दूसरी ओर ये भी डिबेट चलता है कि शिक्षा का अधिकार देना तो सरकार का कर्तव्य है, अफोर्डेबल एजुकेशन, स्टडी मटेरियल देना सरकार का कर्तव्य है। लेकिन दूसरी ओर ये भी बात आती है कि क्या यहाँ पर कॉपीराइट का प्रोटेक्शन उस तरीके से होता है क्या।
तो ये अपने आप में एक बड़ा डिबेट का इशू है। तो हाल ही में पार्लियामेंट्री, पार्लियामेंट की जो स्टैंडिंग कमेटी थी कॉमर्स के ऊपर, उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट दी है। उस रिपोर्ट में क्या बताया है वो देख लेते हैं। ये सजेस्ट किया गया है कि curtailing fair dealing provision under Indian copyright law as the provision pose pose a detrimental impact on publishing industry and authors who are mainly dependent on royalties. तो यहाँ पर बात की गई है कि जो जो कॉपीराइट लॉ में यहाँ पर फेयर डीलिंग प्रोविजन है, इसमें कुछ बदलाव की ज़रूरत है, इन्हें कुछ सजेशन करा है, क्योंकि ये कॉपीराइट जो इशू है, कॉपीराइट जो है, इसका वायलेशन करता है, जो कि पब्लिशिंग इंडस्ट्री और ऑथर्स की जो रॉयल्टीज मिलती है इसको प्रभावित करती है। तो यहाँ पर एक चीज़ ये कमेंट किया गया है इस आर्टिकल में कि स्टेट का जो ऑब्लिगेशन है राइट टू एजुकेशन के लिए, अफोर्डेबल एजुकेशन के लिए, कि वो पब्लिक एक्सेस दे अफोर्डेबल एजुकेशन मटेरियल का, इसको इग्नोर किया गया है, इसको ताक पे रखा गया है। उसके अलावा बात की गई है द इशू ऑफ पर्पस, इस इशू की क्या पर्पस है। तो महत्वपूर्ण केस जो है दिल्ली हाई कोर्ट का University of Oxford and others versus Rameshwari photocopy services and another. इस केस में क्या बताया गया है, course of instruction is not confined to time and place of institution, would include anything that would be justified for the purpose of instruction. तो यहाँ पे कोर्स ऑफ इंस्ट्रक्शन की बात की गई है कि परिभाषित किया गया है कि कोर्स ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है ये केवल किसी समय या जगह तक सीमित नहीं रहता है, पर्पस ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो मायने रखता है। अब इसकी बात हमने इस केस की बात क्यों गई की गई, ये आप आगे लॉ में जानेंगे। तो अगर हम कॉपीराइट एक्ट में सेक्शन 52 देखें तो यहाँ पे बताया गया है कि रिप्रोडक्शन ऑफ एनी वर्क की कोई भी एजुकेशन मटेरियल जो है इसका रिप्रोडक्शन किसी टीचर या पीपल या उनके कोई स्टूडेंट है कोर्स ऑफ इंस्ट्रक्शन में ये अलाउड है। उसके साथ ही साथ फेयर डीलिंग का भी प्रोविजन सेक्शन 52(1A में है। यहाँ पर बताया गया है कॉपीराइटेबल वर्क जो है उसका कहाँ पे एक्सेप्शन मिल सकता है। अब बात यह है कि कोर्स ऑफ इंस्ट्रक्शन में आप आपको एक फेयर डीलिंग प्रोविजन का सहारा मिलता है, तो इसी को डिफाइन किया गया है University of Oxford and others versus Rameshwari photocopy services and another के केस में। अब बात यह है कि इस कमेटी ने जो अपनी रिपोर्ट दी इसमें इस केस को इतनी गहन चर्चा नहीं की गई, इतना गहन विचार नहीं किया गया है, ऐसा लगता है इस आर्टिकल में ऐसा बताया गया है। तो यहाँ पर जो कमेटी के है ये फ्लॉड व्यू है। सबसे पहले इन्होंने role of fair dealing provision जो है फेयर डीलिंग प्रोविजन सेक्शन 52(1A में जो दिया गया है उसको अच्छे तरीके से नहीं समझा है। इस आर्टिकल में ऐसा बताया गया है जिस तरीके से कमेटी की रिपोर्ट आई है। दूसरा ये है कि error in assuming the right of publisher were not duly accounted in DU judgment, कि जो डीयू का जजमेंट आया हुआ है उसमें पब्लिशर का क्या राइट है इसको उतने अच्छे तरीके से इसकी परिभाषित नहीं किया गया है। तो यहाँ पर इंटरप्रिटेशन में जो कमेटी ने इंटरप्रिटेशन किया है इस ड्यू जजमेंट के आधार पे, ये अपने आप में बेसिक रूप से मूलतः गलत बताया गया है। उसके अलावा any quantity restriction on the extent of permissible copy should be in opposite, कि किसी भी कॉपी का कितना, किसी भी मटेरियल का कितना फोटोकॉपी करना है या कितना उसका आप कॉपी निकाल सकते हैं, ये अपने आप में रिस्ट्रिक्ट करना, ये किसी भी तरीके से यहाँ पर ये ये एक बेतुका कदम है, ऐसा इस आर्टिकल में बताया गया है। और यहाँ पर यह बताया गया है कि सेक्शन 52 जो है, आपको ज़रूरत है कि सेक्शन 52 को ज़रूरत के हिसाब से एडिट किया जाए, उसमें चेंजेस लाए जाए, उसे अमेंड किया जाए, क्योंकि यहाँ पर public access to affordable education study material जो है ये राइट टू एजुकेशन आर्टिकल 21 ए का महत्वपूर्ण भाग है और सरकार की जिम्मेदारी है। तो चलिए, अगर आप हमें पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म पे, आप हमें डिफरेंट पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म पे भी ऑडियो फॉर्म में सुन सकते हैं। आपको सिर्फ करना ही है Daily Newspaper Analysis आपको सर्च करना है Spotify, Google podcast, Apple podcast और Anchor पे। उसके अलावा आप हम, हमसे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। मुझे, मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you, stay tuned to LawSikho.